नमस्कार दोस्तों, मैं santosh patel स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel digital Bhandar पर। यदि आप computer में कुछ नया सीखना चाहते हैं, computer में एक्सपर्ट बनना चाहते हैं, तो हमारे चैनल को subscribe करें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन समय पर प्राप्त होता रहे। आज की वीडियो में हम MS Word में text को select करना सीखने वाले हैं। यह हमारा MS Word का थर्ड वीडियो है। इससे पहले हम दो वीडियो को अपने चैनल पर अपलोड कर चुके हैं। वह सब, वह दोनों वीडियो MS Word के Introduction के लिए, MS Word के इंटरफेस के लिए, MS Word के फीचर्स के लिए बनाए गए थे। यदि आपने अभी तक वह वीडियो नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से आप दोनों वीडियो को देख सकते हैं। आज हम MS Word में text को select करना सीखेंगे। हम MS Word का यह ट्यूटोरियल बिल्कुल बेसिक लेवल से स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें हमने MS Word का Introduction जाना, MS Word के फीचर्स को देखा, MS Word का इंटरफेस क्या होता उसको देखा। आज की वीडियो में हम MS Word में text को select करना सीखेंगे। MS Word में यदि आप कोई text टाइप करते हो और आप उस पर कोई भी ऑपरेशन परफॉर्म करना चाहते हो तो सबसे पहले आपको text को select करना होता है। जब तक आप MS Word में text को select नहीं करेंगे तब तक आप text पर कोई भी ऑपरेशन परफॉर्म नहीं कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में हम MS Word में text को select करने के कई तरीके, कई मेथड सीखने वाले हैं। MS Word में जो text आपने टाइप किया है उसको select करने की कई मेथड होती हैं, तो सभी को हम एक एक करके सीखते हैं, देखते हैं MS Word को कैसे कैसे MS Word में text को कैसे कैसे select किया जा सकता है। तो शुरुआत करते हैं आज की वीडियो का, देखते हैं MS Word में text को कैसे कैसे हम select कर सकते हैं। MS Word में आप माउस के द्वारा अपने text को select कर सकते हो और कीबोर्ड के द्वारा अपने text को select कर सकते हो। यदि आपने MS Word में किसी text को टाइप किया है और आप उस text का कुछ पार्ट या कंप्लीट text को select करना चाहते हैं तो आप माउस का यूज कर सकते हैं या फिर आप कीबोर्ड का यूज कर सकते हैं। माउस से यदि आप अपने text को select करना चाहते हैं तो यहां पर मैंने तीन मेथड को एक्सप्लेन किया हुआ। Double click on a word, आप किसी भी एक word पर डबल क्लिक करेंगे तो आपका वह word कंप्लीटली select हो जाता है। दूसरा तरीका क्या है, three time click on word, आप किसी भी एक शब्द पर यदि तीन बार रेगुलर क्लिक करते हैं तो वह word जिस पैराग्राफ का होगा वह पैराग्राफ कंप्लीटली select हो जाएगा। यदि आप पूरे पैराग्राफ को माउस से select करना चाहते हो किसी एक पैराग्राफ को, तो आपको उस पैराग्राफ के किसी भी शब्द पर तीन बार रेगुलर क्लिक करना है, लेफ्ट क्लिक करना है, और आप माउस को ड्रैग करके अपने text में से किसी भी पार्ट को select कर सकते हो। स्टार्टिंग का मैटर select करना है, एंडिंग का मैटर select करना है, बीच का कोई मैटर select करना है या कंप्लीट डॉक्यूमेंट को select करना है, तो माउस से आप अपने text को select कर सकते हो।
डबल क्लिक करेंगे किसी भी शब्द पे तो वो शब्द select हो जाएगा। तीन बार क्लिक करेंगे किसी भी शब्द पे तो आपका पूरा पैराग्राफ select हो जाएगा और आप माउस को ड्रैग करके भी आपके text को select कर सकते हैं। दूसरा तरीका है कीबोर्ड से आप text को select करें। यदि आप कंट्रोल के साथ ए प्रेस करते हैं, control A, select complete document, आपका कंप्लीट डॉक्यूमेंट क्या हो जाएगा? select हो जाएगा। आपने जितनी भी फाइल में text टाइप किया है, आपकी फाइल में जितने भी पेजेस हैं, जितना भी text आपने टाइप किया है, पूरा text आप select करना चाहते हैं तो कंट्रोल ए का यूज कर सकते हैं। सेकंड यहां पर शॉर्टकट की क्या है, आपको शिफ्ट के साथ राइट वाली एरो की प्रेस करनी है। आपके कीबोर्ड में चार एरो की होती हैं, लेफ्ट राइट अप डाउन। तो जो राइट वाली एरो की है, यदि आप उसको शिफ्ट के साथ प्रेस करते हैं तो आप एक एक कैरेक्टर को select कर सकते हैं, एक सिंगल सिंगल कैरेक्टर। आप अपने मैटर का, अपने text का यदि एक एक कैरेक्टर select करना चाहते हैं तो आप शिफ्ट के साथ राइट एरो का यूज कर सकते हैं। यदि आप शिफ्ट के साथ कंट्रोल को और राइट एरो को प्रेस करते हैं तो आप एक कंप्लीट word को select कर सकते हैं कीबोर्ड से। माउस से यदि कंप्लीट word को select करना तो आपको डबल क्लिक करना पड़ेगा word पे, लेकिन यदि कीबोर्ड से करना चाहते हैं तो शिफ्ट को प्रेस करें, कंट्रोल को प्रेस करें और जो राइट एरो की है उसको प्रेस करें तो आप एक बार में कीबोर्ड से कंप्लीट word को select कर सकते हैं। यदि आपको एक कंप्लीट लाइन select करनी है कीबोर्ड से तो शिफ्ट के साथ डाउन वाली एरो की को प्रेस करें। आपके कीबोर्ड में चार एरो की होती हैं, लेफ्ट, राइट, टॉप, बॉटम या अप डाउन। तो आपके कीबोर्ड में जो डाउन वाली एरो की है, यदि आप उसको शिफ्ट के साथ प्रेस करते हैं तो आपके मैटर की एक कंप्लीट लाइन select हो जाती है कीबोर्ड से। और यदि आप एक कंप्लीट पैराग्राफ को कीबोर्ड से select करना चाहते हैं तो शिफ्ट प्रेस करें, कंट्रोल प्रेस करें और कीबोर्ड से डाउन वाली एरो की को प्रेस कर दें। आप कीबोर्ड से भी अपने कंप्लीट पैराग्राफ को select कर सकते हैं। तो जब तक आप MS word में text को select नहीं करते हैं तब तक आप text पर कोई भी ऑपरेशन परफॉर्म नहीं कर सकते हैं। इसीलिए हमने text selection से ही अपने MS word के ट्यूटोरियल को स्टार्ट किया है। इससे पहले जो भी ट्यूटोरियल हमने अपलोड किए थे वह केवल MS word के इंट्रोडक्शन और फीचर के लिए थे। आज से हम MS word को प्रैक्टिकली सीखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम आपको सिखाने वाले हैं MS word में टाइप किए गए text को select करना। आप माउस से text को select कर सकते हैं और कीबोर्ड से select कर सकते हैं। माउस से select करने के कई तरीके हैं और कीबोर्ड से select करने के भी कई तरीके हैं। तो अभी हमने जो भी select करने के तरीके हैं, मेथड हैं, उनको थ्योरिकली समझा, उनकी शॉर्टकट की को देखा। अब हम इन सभी मेथड को MS word में प्रैक्टिकली उपयोग करके देखते हैं। तो चलते हैं MS word की विंडो पर और इन सभी मेथड को उपयोग करके देखते हैं। तो यहां पर MS word में मैंने एक सैंपल मैटर को, सैंपल text को टाइप करके रखा है।
इस टेक्स्ट पर हम सभी selection की मेथड को अप्लाई करके देखने वाले हैं। तो हमने माउस में आपको जो पहली मेथड बताई थी टेक्स्ट को select करने की, वह थी डबल क्लिक ऑन word. यदि आप किसी भी word पर डबल क्लिक करते हो तो वह word आपका कंप्लीट select हो जाता है। आप अपने पैराग्राफ में, अपने डॉक्यूमेंट में किसी भी शब्द पे यदि डबल क्लिक करते हो तो आपका वह word select हो जाता है और जो word आपने select किया है आप उसकी फॉर्मेटिंग कर सकते हो, उसको कट कॉपी पेस्ट कर सकते हो, उसको डिलीट कर सकते हो, उस पर इफेक्ट सेट कर सकते हो। विदाउट टेक्स्ट को select किए MS word में आप कोई भी ऑपरेशन परफॉर्म नहीं कर सकते टेक्स्ट पर। टेक्स्ट को select करना अनिवार्य है। इसीलिए यदि आप एक शब्द select करना चाहते हैं तो उस शब्द पर माउस से डबल क्लिक कर दीजिए, आपका वह शब्द select हो जाएगा। यह पहली टेक्निक है, पहली मेथड है। दूसरी मेथड हमने पढ़ी थी किसी भी word पर तीन बार रेगुलर क्लिक करना, वन टू थ्री। जैसे ही मैंने किसी पैराग्राफ पर तीन बार रेगुलर क्लिक किया, आप तीन बार रेगुलर क्लिक करते हैं तो आपका वह पैराग्राफ कंप्लीटली select हो जाता है। आप देख सकते हैं, आपको किसी भी पैराग्राफ पर तीन बार रेगुलर क्लिक करना है, आपका वह पैराग्राफ कंप्लीटली select हो जाएगा। तीन बार रेगुलर क्लिक करना है। तो ये दूसरी मेथड थी। और माउस की हमने तीसरी मेथड सीखी थी, माउस को ड्रैग करके। यदि आप स्टार्टिंग से मैटर को select करना चाहते हैं तो स्टार्टिंग में क्लिक करें, माउस को ड्रैग करें, क्लिक करके आप माउस को जहां तक ड्रैग करते जाएंगे वहां तक आपका मैटर select होता जाएगा। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कितना मैटर select करना चाहते हैं। अभी हमने ड्रैग करके स्टार्टिंग से मैटर को select किया है, आप एंडिंग से भी select कर सकते हैं। आप किसी एक पैराग्राफ को select कर सकते हैं माउस को ड्रैग करके। आप बीच का कुछ पार्ट select कर सकते हैं माउस को ड्रैग करके। माउस को ड्रैग करके आप कितना भी एरिया टेक्स्ट का select कर सकते हैं। तो माउस से टेक्स्ट को select करने की तीन मेथड हमने जानी। पहली मेथड क्या है, किसी भी शब्द को select करना तो उस पर डबल क्लिक करें। पूरे पैराग्राफ को माउस से select करना तो तीन बार उस पर क्लिक कर दें। और आप माउस को ड्रैग करके कितना भी एरिया टेक्स्ट का select कर सकते हैं, जितना आपको आवश्यक है उतना select कर सकते हैं। अब हम देखते हैं कीबोर्ड से टेक्स्ट को select करना। तो पहली मेथड थी कंट्रोल के साथ ए प्रेस करें। कंट्रोल ए प्रेस करते हैं तो आपका कंप्लीट डॉक्यूमेंट select हो जाता है। आपके डॉक्यूमेंट में जितने भी पेज हैं, जितना भी टेक्स्ट आपने टाइप किया है, कंप्लीट टेक्स्ट को select करने के लिए कीबोर्ड से कंट्रोल ए को प्रेस कर सकते हैं। कंट्रोल ए प्रेस करने पर आपका कंप्लीट डॉक्यूमेंट select हो जाता है। यह कीबोर्ड की पहली मेथड थी टेक्स्ट को select करने की। दूसरी मेथड हमने पढ़ी थी शिफ्ट के साथ राइट एरो को प्रेस करना। यदि आप किसी टेक्स्ट को कीबोर्ड से select करना चाहते हैं एक एक कैरेक्टर करके, एक एक कैरेक्टर, तो शिफ्ट की को प्रेस करें और राइट वाली एरो की को प्रेस करें। आप देख सकते हैं हमारा एक कैरेक्टर select हो गया। हम शिफ्ट को प्रेस करें हैं और फिर से राइट वाली एरो की को प्रेस करते हैं, दूसरा कैरेक्टर select हो गया।
हम शिफ्ट को प्रेस किए हुए ही राइट एरो की को फिर से प्रेस करते हैं, हमारा तीसरा कैरेक्टर select हो गया। तो यदि आप एक एक कैरेक्टर को कीबोर्ड से select करना चाहते हैं तो आप शिफ्ट के साथ राइट वाली एरो की का यूज कर सकते हैं इस प्रकार से। यदि आप शिफ्ट की को और राइट एरो की को प्रेस करके रखते हैं तो थोड़ा सा यह फास्ट हो जाता है, लेकिन आप एक एक कैरेक्टर को ही text को select कर पाएंगे। अभी मैंने स्टार्टिंग से text को select किया था तो राइट वाली एरो की का यूज किया था। यदि आप एंडिंग से select करना चाहते हैं तो शिफ्ट को प्रेस करें और लेफ्ट वाली एरो की को प्रेस करते जाएं। तो लेफ्ट वाली एरो की आपको क्या हेल्प करेगी, आप एंडिंग से एक एक कैरेक्टर को select कर सकते हैं। तो देखिए, कीबोर्ड से text को select करना है तो आप शिफ्ट के साथ एरो की का यूज कर सकते हैं। शिफ्ट के साथ राइट वाली एरो की से आप एक एक कैरेक्टर को select कर सकते हैं स्टार्टिंग से, और शिफ्ट के साथ लेफ्ट वाली एरो की से आप एंडिंग से एक एक कैरेक्टर को select कर सकते हैं। यह कीबोर्ड से select करने का दूसरा तरीका था। तीसरा तरीका हमने पढ़ा था एक कंप्लीट word को select करना कीबोर्ड से, एक कंप्लीट word को कीबोर्ड से select करना। तो उसके लिए आपको शिफ्ट प्रेस करना है, कंट्रोल प्रेस करना है और राइट वाली एरो की को प्रेस करना है। आप देख सकते हैं कंप्लीट word select हो गया। एक कंप्लीट word यदि आप कीबोर्ड से select करना चाहते हैं तो शिफ्ट और कंट्रोल को प्रेस करके रखें और कीबोर्ड से राइट वाली एरो की को प्रेस करते जाएं। अब आपका एक कंप्लीट word select होगा। एक एक कैरेक्टर select करना है तो शिफ्ट के साथ करें और एक एक word को select करना है तो शिफ्ट के साथ कंट्रोल का भी यूज करें और एरो की को प्रेस करते जाएं। यदि आप स्टार्टिंग से एक एक word को प्रेस कर रहे हैं तो राइट एरो की का यूज करें। यदि आपको एंडिंग से एक एक word को select करना है तो शिफ्ट कंट्रोल के साथ लेफ्ट वाली एरो की का आप यूज कर सकते हैं। ये लेफ्ट वाली एरो की एंडिंग से आप एक एक word को select कर सकते हैं। तो हमने कीबोर्ड से कंप्लीट डॉक्यूमेंट को select करने के लिए कंट्रोल ए शॉर्टकट की पढ़ी। फिर एक एक कैरेक्टर को select करने के लिए शिफ्ट के साथ राइट वाली एरो की या लेफ्ट वाली एरो की का यूज किया। तीसरी मेथड हमने सीखी कीबोर्ड से एक कंप्लीट word को select करना। तो कंप्लीट word को select करने के लिए शिफ्ट कंट्रोल राइट वाली एरो की या फिर शिफ्ट कंट्रोल लेफ्ट वाली एरो की। अब हम सीखते हैं कीबोर्ड से एक कंप्लीट लाइन को select करना। यदि मैं स्टार्टिंग में हूं, मेरा कर्सर अभी स्टार्टिंग में है और मुझे एक कंप्लीट लाइन को select करना है तो हम यहां पर शिफ्ट की को प्रेस करेंगे और कीबोर्ड से डाउन वाली एरो की को प्रेस करेंगे, डाउन नीचे वाली। जैसे मैंने शिफ्ट के साथ डाउन वाली एरो की को प्रेस किया, मेरी एक कंप्लीट लाइन select हो गई। यदि हम शिफ्ट को प्रेस किए हुए ही दूसरी बार डाउन एरो की को प्रेस करते हैं तो दूसरी लाइन select हो जाती है। तीसरी लाइन को select करना है तो एक बार और डाउन एरो की को प्रेस करेंगे। शिफ्ट की को मैंने छोड़ा नहीं है, शिफ्ट की को मैं प्रेस करके रखा हूं। आप देख सकते हैं कंप्लीट लाइन को select करने के लिए शॉर्टकट की क्या है कीबोर्ड से, शिफ्ट के साथ डाउन वाली एरो की। अभी हम ऊपर से नीचे की तरफ मैटर select कर रहे थे तो हम शिफ्ट के साथ डाउन वाली एरो की को प्रेस कर रहे थे। यदि हम नीचे से ऊपर की तरफ मैटर select करना चाहते हैं तो शिफ्ट के साथ अप वाली एरो की को प्रेस करेंगे। आप देख सकते हैं एक एक लाइन ऊपर की साइड आप select कर सकते हैं इससे।
शिफ्ट के साथ डाउन एरो की प्रेस करेंगे तो आप नीचे की तरफ एक कंप्लीट लाइन को select कर सकते हैं, और शिफ्ट के साथ आप ऊपर वाली अप वाली एरो की को प्रेस करेंगे तो आप ऊपर के डायरेक्शन में एक कंप्लीट लाइन को select कर सकते हैं। अब हमारी text को select करने की कीबोर्ड की एक लास्ट मेथड है, शिफ्ट कंट्रोल डाउन एरो। यदि आप कीबोर्ड से एक कंप्लीट पैराग्राफ को select करना चाहते हैं तो कीबोर्ड से शिफ्ट को प्रेस करें, कंट्रोल को प्रेस करें और डाउन एरो की को प्रेस करें। आप देख सकते हैं आपका एक कंप्लीट पैराग्राफ select हो जाएगा। आपको यदि दूसरा पैराग्राफ भी select करना है तो शिफ्ट और कंट्रोल को प्रेस करके रखें, फिर से डाउन वाली एरो की को प्रेस कर दें, आपका दूसरा पैराग्राफ select हो गया। यदि आप तीसरा पैराग्राफ select करना चाहते हैं तो शिफ्ट और कंट्रोल को प्रेस करके रखें, फिर से डाउन एरो की को प्रेस करें, तीसरा पैराग्राफ select हो गया। तो यदि कीबोर्ड से कंप्लीट पैराग्राफ को select करना है तो उसकी शॉर्टकट की होती है शिफ्ट कंट्रोल डाउन एरो की या अप एरो की। ऊपर, ऊपर से नीचे की तरफ select करने के लिए हमने डाउन एरो की का यूज किया था, लेकिन यदि नीचे से ऊपर की तरफ select करना है तो आप शिफ्ट कंट्रोल को तो प्रेस करेंगे, लेकिन अब अप वाली एरो की का यूज करेंगे। अप वाली एरो की यूज करेंगे तो आप ऊपर के डायरेक्शन में, ऊपर की दिशा में एक कंप्लीट पैराग्राफ को select कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में हमने MS Word में text को select करने के कई तरीके सीखे। आप एक एक कैरेक्टर को select कर सकते हो, आप एक word को select कर सकते हो, आप एक लाइन को select कर सकते हो, आप कंप्लीट डॉक्यूमेंट को select कर सकते हो, आप एक कंप्लीट पैराग्राफ को select कर सकते हो। selection बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यदि selection नहीं आया तो हम text को अट्रैक्टिव कैसे बना पाएंगे, text को फॉर्मेट कैसे कर पाएंगे, text पर ऑपरेशन कैसे परफॉर्म कर पाएंगे। तो आज की वीडियो में हमने MS Word में text को select करना सीखा कीबोर्ड से और माउस से। यदि आपका कोई क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए, हम प्रयास करेंगे आपके क्वेश्चन का जवाब देने का। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।